नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे चनल पर स्वागत करता हूँ दोस्तों आचरे चनल की एक माहन ग्याने की साथ साथ एक अच्छे नितिकार भी थे उन्होंने अपनी नीतियों में मनुष्य जीवन को सुकुर कर बानानी के लिए बहुत सी महतोपुरन बाते बताई है जो भी मनुष्य नीतियों का पारण पूरी निष्ठा और लगन से करता है वो जीवन में आवश्य सफल होता है आज मैं आपको आचरे चनक जिने बताय हुए ऐसे एक गुप्त धन के बार में बताने जा रहा हूँ जो भी मनुष्य ऐसे गुप्त धन को पा लेता है वो जीवन में कवी दुखी एवं असफल नहीं होता आचरे चनक के अपने श्लोक में कहते है इस श्लोक में उस गुप्त धन का वर्नन बड़ी ही सरल भाषा में संपूर्ण स्पष्टिकर्ण के साथ किया है आईए जानते हैं ऐसा वो कौन सा गुप्त धन है जिसे पाने के बाद मनुष्य प्रत्तिक कारे में सफलता हासिल करता है विद्या काम धेनु के समान प्रत्तों में इस गाय का वर्नन मिलता है कहा जाता है कि जिस किसी मनुष्य के पास काम धेनु गाय होती थी वो से संसार की सवी सुकों की प्राप्ति होती थी काम धेनु गाय किसी भी मनुष्य प्राणी को मनुवांचित फल प्रदान करने में समरत है कामधेनु की समान कोई वर नहीं होता है कामधेनु का दूद अमरत के समान होता है वो किसी भी तुछ प्रानी को अमरत्व का प्रदान कर सकता है परन्तो आज की कल्यूग में कामधेनु जैसे गव को प्राप्त करना बड़ा ही मुश्किल कारे है उसके लिए सेकडो वर्ष की तपस्या करनी पड़ती है परन्तो कल्यूग में मनुश्य के पास उतनी आयू नहीं होती है इसलिए वो कभी भी कामधेनु को प्राप्त नहीं कर सकता आचारी चनक के कहते है कल्यूग में कामधेनु के समान अगर कुछ है तो वो केवल विद्या है यदि कोई मनुश्य विद्या प्राप्त करने में समर्द हो जाता है तो उसे संसार के सभी सुखों की प्राप्ती होती है विद्या प्राप्त किया हुआ मनुष्य कभी दुखी नहीं होता बुरे समय में फल देने वाली आचरे चानक के कहते हैं जब भी बुरा समय आता है तो एक विद्या ही ऐसी चीज है जो उसके काम आती है भाग्या और प्रारब्द की देवी संसार के प्रतिक मनुष्य की परिक्षा लेती है किसी को अपार धन देकर खुश करती है और कभी उसका संपुर्न धन छेन कर उसे दरिद्री बनाकर उसकी परिक्षा लेती है ऐसी भैंकर दरेदरावस्था में अग्ञ्ञानी मनुस्य ही हमेशा दुख भोगता है और जिस विक्ति के पास ज्ञान होता है उसे ऐसी दरेदरता का जरा सभी दुख नहीं होता है भले कितनी भी दरेदरता क्यों न आ जाए उसकी ग्यान का प्रकाश उस घंगोर गरीबी के अंधरे को नश्ट कर देता है वो अपने ग्यान के आधार पर पुनह उस गरीबी को दूर कर सकता है और अपने भागे को बदल सकता है इसलिए कभी भी धन से अधिक महत्व ग्यान को ही देना चाहिए जहापर भरपुर धन हो परंत उग्यान का अंश भी ना हो ऐसे स्थान पर कते रहना उजित नहीं होता है ऐसे स्थान से तुरंत चले जाना चाहिए प्रवासकाल में माग के समान जिस प्रकार प्रानी घास के अभाव के कारण स्थलांतर करने लगते हैं तो रास्ते में अनेक हिंसर पशू और निर्बल पशू को भक्षब बनाने के लिए उनके इंतजार में बैटे रहते हैं और ऐसे समय में बचलू की सुरुक्षा केवल माता ही कर सकती है उसे बरकार विद्या हमारी माता की समान है किसी भी मनुशिक रक्षा उसकी विद्या ही करती है जब आप प्रवासकाल में हो और आपको धन की हानी का अनुभव हो तो केवल विद्या ही आपको धन प्रात करने में मदद करती है विद्या ना हो तो आपको प्रवासकाल में अने कठिनाईयों का सामना करना पड़ सकता है कुछ लोग अपने संपति के बल पर तो प्रवास में निकल पड़ते हैं परन्तु भाग्या कभी कभी उन्हें ऐसी रहा पर लेकर चला जाता है जहाँ पर उनका धन उनके किसी काम नहीं आता है और ऐसे समय पर केवल विद्या ही काम आती है विद्या ही है गुप्त धन चानक के कहते हैं विद्या एक ऐसा धन है जिसे कोई भी चुरा नहीं सकता कोई भी मनुश्य आपकी आग्या के बिना आपकी विद्या को छीन नहीं सकता अगर आप अपनी स्वैच्छा से किसी को विद्या प्रदान करे तबी किसी को ये गुप्त धन मिल सकता है इसे संसार का कितना भी शक्तिशाल ये धनवान वेक्ति क्यों न हो वो आप से आपकी विद्या को कभी चुरा नहीं सकता है अतर हमेशा ध्यान में रखे विद्या जैसे गुप्त धन को प्राप्ट करने के आभिलाशा रखनी चाहिए तो ये था वो गुप्त धन जिसे प्राप्ट करने पर आप कभी असपल नहीं रहोगे इस वीडियो को देखिने के लिए आप सुभी का धन्यवाद करता हूँ हमारे चनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप और भी जानकरी वाले वीडियो देख सकें धन्यवाद